आदाब, आप सभी लोगों का thestraightline में बहुत बहुत स्वागत है। तैंतीस वर्षीय एक युवक आज army recruitment rally Surankote Poonch में हो रही थी। उस रिक्रूटमेंट रैली के दौरान आर्मी का जो गेट है, आर्मी का जो गेट है, आर्मी गेट के पास जब फ्रिस्किंग हो रही थी, फ्रिस्किंग के दौरान एक तैंतीस वर्षीय युवक Rajinder Singh पकड़ा गया। उस युवक से दो ग्रेनेड और एक detonator मिला। आइए सबसे पहले आपको दिखाते हैं कि पकड़े जाने के बाद जब आर्मी इस युवक से पूछने लगी कि आप यहाँ क्या करने आए थे और यह ये ग्रेनेड आप किस लिए लाए थे, तो आइए आपको दिखाते हैं कि उसने क्या कहा।
मैंने जो मैं जमा करा दूंगा।
कहाँ से लेके आया?
ये, ये रास्ते से मतलब एक जंगल की साइड, जंगल की साइड में मिला था।
कहाँ मिल हाँ? तो तुझे किस लिए आया यहाँ? किस लिए आया?
सर मैंने कहा कहीं किसी जी सर।
तू भर्ती देखने आया? तो भर्ती में बेंचो ग्रेनेड लेके घूम रहा है।
नहीं सर, मैंने क्या करना है इनको, मेरे काम की देनी चीज है, ठीक है, मैंने इसको क्या करना है, मैंने मतलब
वहां तेरे पास फौज नहीं है उधर?
मतलब कुदरती जिस दिन तू भर्ती देख रहा है उसी दिन तू ग्रेनेड भी उठा रहा है।
सर मेरे पास में मैं उठाया था।
हम्म।
ये तो नहीं कहीं नहीं भर्ती हो तो फटा दे।
नहीं सर, वो नहीं सर, वो नहीं सर।
हाँ वही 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 था।
तो ये देखा आपने कि जिस युवक से दो ग्रेनेड और एक detonator बरामद हुआ, उस वो युवक उस समय क्या कह रहा था जिस समय आर्मी के ऑफिसर इससे सवाल जवाब कर रहे थे। उसके बाद एसएसपी Poonch रमेश कुमार अंगराल से जब मीडिया कर्मियों ने बात की तो आइए दिखाते हैं कि उन्होंने इस सारे मामले के बारे में क्या कहा, उन्होंने युवक Rajinder Singh के बारे में क्या कहा और जो प्रिलिमिनरी इन्वेस्टिगेशन हुई है उसमें क्या कुछ निकलकर सामने आया है। पहले आप इसको देखिए, उसके बाद हम आपके साथ शेयर करेंगे कि एसएसपी Poonch से हमारी बात हुई, उन्होंने क्या कहा, डीआईजी जम्मू Poonch रेंज उनसे हमारी बात हुई, उन्होंने क्या कुछ कहा, ये सब कुछ हम आपको बताएंगे। लेकिन पहले आप ये सुनिए कि एसएसपी Poonch रमेश कुमार अंगराल का इस पूरे मामले के बारे में क्या कहना है।
हाँ सर, अ, बताइए क्या स्टेटस क्या है?
रिक्रूटमेंट थी टीए बटालियन की सुरनकोट में, अ, उसके लिए काफ़ी सारे बच्चे जो है वो आए हुए थे। उसमें ये लड़का है जिसका नाम Rajinder Singh है, सन ऑफ कृष्ण लाल, कालाकोट का रहने वाला है, थर्टी थ्री इयर्स एज है। ये भी उस रिक्रूटमेंट रैली में आया हुआ था और दौरान, अ, जो फ्रिस्किंग है, जब इसको बाकी जो लड़के थे उनको भी फ्रिस्किंग चल रही थी, तो इसकी फ्रिस्किंग के दौरान इसमें इससे इसके पास से हमें एक, अ, ट्रेनिंग ग्रेनेड सी नाइन्टी ग्रेनेड उसको बोलते हैं वो मिला है, एक यूबीजीएल ग्रेनेड मिला है और एक detonator जो है वो इसके हिरासत में से हमें मिला है। तो अब इसको फॉर फर्दर क्वेश्चनिंग के लिए पुलिस स्टेशन सुरनकोट में लिया गया है। यहाँ पे, अ, एफआईआर जो है वो रजिस्टर हुई है और फर्दर जो इन्वेस्टिगेशन है वो इसकी चल रही है।
सर शुरुआती जांच में क्या निकला?
अभी इनिशियल जो इन्वेस्टिगेशन है वो चल ही रही है। अब इससे असरटेन करेंगे कि इसके पास ये कहाँ से मटेरियल आया है और ये किस मोटिव से यहाँ आया हुआ था, वो अभी इन्वेस्टिगेशन में ही पता चलेगा।
सर
प्राइमा फेसी अभी ऐसा कुछ इनिशियली लग नहीं रहा, but we are open to all the angles कि हर एक तरीके से इसकी इन्वेस्टिगेशन जो है वो देखी जाएगी कि इसमें कोई जो भी इसका मोटिव होगा या इसका जो फर्दर इसने जो कार्रवाई या कोई इस तरह का होगा वो भी हम देखेंगे।
तो क्या इसके?
फिलहाल जो हमारी इनिशियल इन्वेस्टिगेशन है उसमें ऐसा कुछ नहीं आया है।
तो आपने एसएसपी Poonch को सुना। एसएसपी Poonch ने साफ तौर पर इस युवक के बारे में जो कुछ कहा वो सब बातें आप तक पहुंच गईं। अब thestraightline के माध्यम से कोशिश करेंगे कि आप तक हम पहुंचाएं कि हमें इस पूरे मामले में क्या कुछ हमारे सामने आया है। तो मैं आपको बताऊं कि इस युवक का नाम Rajinder Singh है, इनके पिता का नाम कृष्ण श्री कृष्ण लाल है, उम्र तैंतीस साल, विलेज ढलियो, तहसील कालाकोट, डिस्ट्रिक्ट रजौरी के रहने वाले। इस युवक को, ये युवक टेरिटोरियल आर्मी की रिक्रूटमेंट के लिए आया था और आर्मी का जो गेट है, आर्मी गेट के पास सुरनकोट में इसको गिरफ्तार किया गया। इससे फ्रिस्किंग के दौरान, यानी जब टेरिटोरियल आर्मी की रिक्रूटमेंट के लिए अंदर जा रहा था तो इसको फ्रिस्क किया गया। फ्रिस्किंग के दौरान इससे एक सी नाइन्टी ग्रेनेड मिला है, एक U B G L under barrel under barrel grenade launcher का एक ग्रेनेड मिला है और detonator मिला है। ये सामान जो है ये बरामद हुआ है Rajinder Singh से। पुलिस स्टेशन सुरनकोट में एफआईआर Rajinder Singh के खिलाफ लग गई है और कार्रवाई शुरू हो गई है। और भी जो बात हमारी अधिकारियों से हुई है, जिसमें हमने एसएसपी Poonch से भी बात की और उनसे जानने की कोशिश की कि आखिरकार पूरा मामला क्या है। एसपी Poonch से जो हमारी बातचीत हुई तो उन्होंने बातचीत में ये कहा कि जो ये Rajinder Singh हैं, ये तैंतीस वर्षीय युवक, हमने उनसे पहला सवाल मेरा यही था कि क्या ये ज़हनी तौर पर, दिमागी तौर पर बिल्कुल ठीक है? तो उन्होंने कहा कि बिल्कुल ठीक है, दिमागी तौर पर बिल्कुल सही है, किसी किस्म का कोई दिमाग में इसके नुक्स नहीं है। दूसरा, एसएसपी Poonch रमेश कुमार अंगराल ने दूसरी बात ये की, ये कही कि इसको उस समय अरेस्ट किया गया जब इस फ्रिस्किंग चल रही थी। तीसरा, इन्होंने जिन तीन हथियारों के बारे में बात की, सी नाइन्टी ग्रेनेड, एक अंडर बैरल ग्रेनेड लॉन्चर का ग्रेनेड और एक detonator. तो इसके बारे में मैंने साफ तौर पर उनसे पूछा कि सी नाइन्टी ग्रेनेड क्या होता है, तो उन्होंने कहा कि सी नाइन्टी ग्रेनेड जो होता है, ये सी नाइन्टी ग्रेनेड ट्रेनिंग के दौरान इस्तेमाल किया जाता है, ये ज़्यादा हानिकारक नहीं होता। दूसरा, उन्होंने कहा कि अंडर बैरल ग्रेनेड लॉन्चर का ग्रेनेड जो है यूबीजीएल के बगैर आप इसका इस्तेमाल नहीं कर सकते हैं, इसके लिए यूबीजीएल का होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, उसी से इसको लॉन्च किया जाता है। अगर यूबीजीएल नहीं है तो ये ग्रेनेड ज़ाया है। तीसरा सवाल मेरा ये था कि detonator जो है, तो इन्होंने detonator के बारे में जो उन्होंने कहा उन्होंने कहा कि detonator चूँकि डिस्प्ले पर था, फौज ने, आर्मी ने उसी समय उसको सामने रखा और लोगों ने वीडियो भी बनाई और आपने भी वो वीडियो देखी, फोटोग्राफ्स भी वायरल हुए उसके। उन्होंने कहा कि detonator भी जो है वो टूटा हुआ है, तो किसी भी तरीके से जो तीनों हथियार हैं वो इस्तेमाल नहीं हो सकते थे, ये एसएसपी Poonch का कहना है। लेकिन उन्होंने कहा इसके बावजूद हम पड़ताल कर रहे हैं, हम जानने की कोशिश कर रहे हैं कि आखिरकार Rajinder Singh के पास ये तमाम हथियार आए कहाँ से, ये ग्रेनेड कहाँ से आया, ये यूबीजीएल का ग्रेनेड कहाँ से आया और ये detonator कहाँ से आया। और अगर ये हथियार इसके पास थे भी तो आज के दिन इन तमाम हथियारों को लेकर आर्मी की रिक्रूटमेंट रैली में जहां ये नौकरी ढूंढने आया था, वहां इन तमाम चीज़ों को ले जाने का मकसद क्या था। जब जो पड़ताल अभी तक इससे हुई, और इसमें एक चीज़ मैं और भी साफ कर दूं कि जो ये बात बार बार कही जा रही है कि पुलिस जो है उसने फ़ौरन इस लड़के को मीडिया के सामने पेश नहीं किया, तो इसमें साफ तौर पर जो हमारी बात डीआईजी रजौरी Poonch विवेक गुप्ता से हुई, तो उन्होंने कहा कि चूंकि इस लड़के को अरेस्ट किया गया है, सस्टेन्ड इंटरोगेशन हो रहा है इसका, हमें ये मालूम करना है कि आखिरकार ये ये हथियार लेकर टेरिटोरियल आर्मी की रिक्रूटमेंट में आया क्यों था। ये बड़ा गंभीर मामला है और इस गंभीर मामले की गंभीरता को देखते हुए इसके सस्टेन्ड इंटरोगेशन के लिए ज़रूरी है कि इससे हम सवाल जवाब करें, इससे पहले कि मीडिया इससे सवाल जवाब करे, हम इससे सवाल जवाब करें। उन्होंने ये भी कहा कि जब इस तरह के लोगों को गिरफ्तार किया जाता है तो तमाम एंगल्स पे काम किया जाता है। पहली कोशिश तो यही होती है देखने की कि क्या इसकी ज़हनी हालत ठीक है, फिर ये कि उम्र कितनी है, फिर ये कि किसी संगठन के साथ तो नहीं जुड़ा हुआ है। तो ये तमाम चीज़ें जो हैं वो वेरीफाई पुलिस इस, इस समय कर रही है। और एक और बात जो हमें पुलिस के आला अधिकारियों से मालूम हुई, उन्होंने कहा कि जो इंटरोगेशन Rajinder Singh का चल रहा है उस इंटरोगेशन में दो चीज़ें इसने कही। पहले इसने ये बात कही कि ये तमाम चीज़ें जो इसमें सी नाइन्टी ग्रेनेड है, U B G L grenade है और detonator है, ये तीनों चीज़ें इसको कहीं से मिली और ये चीज़ें ये लेकर फ़ौज को देने वाला था। और दूसरी बात उन्होंने कहा कि दूसरा बयान ये ये भी दे रहा है कि किसी ने इसके बैग में ये तमाम चीज़ें डाल दी और इसे पता नहीं था कि इसके बैग में ये तमाम चीज़ें हैं। तो ये दो चीज़ें अभी तक सामने निकल कर आई हैं, लेकिन पुलिस अभी भी ये कह रही है कि इस युवक का, Rajinder Singh का इंटरोगेशन चल रहा है, हम हर एंगल पे काम कर रहे हैं, इंटेलिजेंस एजेंसीज से भी इनपुट लिया जा रहा है कि इस Rajinder Singh का जो, इस Rajinder Singh की जो मोबाइल डिटेल्स हैं वो वेरीफाई की जा रही हैं, इसकी कॉल डिटेल्स देखी जा रही हैं, तमाम चीज़ों के ऊपर काम चल रहा है कि, कि कहीं ऐसा तो नहीं है किसी आतंकी संगठन ने इसको पैसे दिए हों, पैसे देकर इसको यहाँ डिसरप्शन के लिए भेजा हो, उस पर भी काम चल रहा है। हालांकि जैसा कि मैं आपको पहले ही कह रहा हूँ कि पुलिस रूल आउट कर रही है कि इन तीनों चीज़ों में से कोई भी चीज़, इन तीनों हथियारों में से कोई भी हथियार इस कंडीशन में नहीं है कि उसका उसका इस्तेमाल किया जा सके। लेकिन उसके बावजूद पुलिस हर एंगल पे काम कर रही है। पुलिस कोई भी लेक्यूना छोड़ना नहीं चाहती। उसके बाद रमेश कुमार अंगराल से जब मैंने ये पूछा कि आपको क्या लगता है कि क्या किसी राजनीतिक संगठन के साथ या किसी दूसरे संगठन के साथ इस Rajinder Singh का कोई ताल्लुक है, कोई वास्ता है, तो उन्होंने ये भी कहा कि ये चीज़ भी हमने वेरीफाई की किसी राजनीतिक संगठन के साथ इसके परिवार के, बिल्कुल साधारण से परिवार से ये Rajinder Singh युवक आता है और ये आज रिक्रूटमेंट के लिए ही आया था और नौकरी के लिए ही आया था, मगर हम परेशान हैं कि ये चीज़ें जो इससे बरामद हुई हैं, ये तमाम चीज़ें आखिरकार इसके पास क्यों थी, कहाँ तार जुड़े हुए हैं, किसके साथ इसके कनेक्शन है, क्या कुछ है, उन तमाम एंगल्स पर काम हो रहा है। तो अगर पुलिस इन तमाम एंगल्स पर काम कर रही है और काम चल रहा है, और जैसा कि मैं आपको बता रहा हूं कि सी नाइन्टी ग्रेनेड आप C ninety grenade, U B G L grenade और detonator, ये तीनों चीज़ें जो हैं पुलिस के मुताबिक किसी काम की नहीं हैं, इनका इस्तेमाल नहीं, ये इस्तेमाल करने की हालत में ये तीनों चीज़ें नहीं थी। ये कुछ जो है पुलिस के आला अधिकारियों से हमको मालूम पड़ा है। तो आज ये जो मामला पेश आया सुरनकोट में, इस सुरनकोट में ये जो मामला पेश आया, इस मामले में Rajinder Singh को गिरफ्तार किया गया है, एफआईआर उसके खिलाफ लग गई है, कार्रवाई उसके खिलाफ इस वक्त हो रही है, पुलिस इन्वेस्टिगेट कर रही है, हर एंगल को देखा जा रहा है। तो इसके बीच में ये जो तमाम चीज़ें सोशल मीडिया के ऊपर या बाकी जगह चल रही हैं, मुझे लगता है कि हमें इससे परहेज़ करना चाहिए और पुलिस को अपना काम करने देना चाहिए। आतंकवादी, शायद आप जम्मू कश्मीर के आतंकवाद की हिस्ट्री से बहुत कम वाकिफ़ हैं, लेकिन डिस्ट्रिक्ट डोडा में भी एक दूसरे समुदाय का लड़का आतंकवादी था, जब एनकाउंटर हुआ तो गोली उसको भी लगी और उसका भी अंजाम वही हुआ जो बाकी आतंकवादियों का होता है। घाटी के अंदर भी आपको याद होगा कि एक आतंकवादी था जिसका दूसरे किसी समुदाय से ताल्लुक था, तो फौज ने उसके साथ भी कोई नरमी नहीं बरती। यानी साफ ये है कि देश के खिलाफ जो भी व्यक्ति होगा उसका क्या धर्म है, वो कौन सी जात से ताल्लुक रखता है, वो कौन है कौन नहीं है, माने नहीं रखता। अगर आप देश के खिलाफ बंदूक उठाएंगे, आप देश के खिलाफ बगावत करेंगे, आप ग्रेनेड, बम और ये तमाम चीज़ें लेकर फौज के ऊपर हमला करने की कोशिश करेंगे, तो फौज आपको बर्दाश्त नहीं करेगी। फौज आपका धर्म नहीं देखेगी, जात नहीं देखेगी, ये नहीं देखेगी कि आप किस प्रदेश से आते हैं, किस जगह से आते हैं और आप क्या हैं, कौन हैं, किस राजनीतिक दल से ताल्लुक़ रखते हैं। तो इन तमाम चीज़ों को जहन में रखना चाहिए जिस समय आप वीडियो बनाते हैं और फ़ौरन वीडियो के ऊपर बहुत सारे सवाल और बहुत सारे सवालों के जवाब मांगना शुरू करते हैं।